साथियों, आज जब देश में चारों तरप अम्रित महोत्सव की गुंज है, पंदरा अगस्त पासी हैं, तो देश में एक और बड़े अभ्यान की शुरुआत होने जा रही है। शहीद वीर विरांगनाओं को सनमान देने के लिए मेरी माटी मेरा देश अभ्यान शुरू होगा। इसके तहट देश भर में हमारे अमर बरिदानियों की स्मृति में अनेक कारकम आयोजित होंगे। इन विभूतियों के स्मृति में देश की लाखो ग्राम पंचायतों में विशेश सिलाल एग भी स्थापित किये जाएंगे। इस अभ्यान के तहट देश भर में अमरित कलस यात्रा भी निकाली जाएगी। देश की अलग-अलग हिस्सों से पौधे लेकर भी आएगी। पच्चतर सो कलस में आई माटी और पौधों से मिलाकर फिर नेशनल बौर मेमोरियर के समीत अम्रित वाटिका का निर्मान किया जाएगा। ये अम्रित वाटिका एक भारत स्वेष्ट भारत का भी बहुती भव्य प्रतिक बनेगी। मैंने पिछले साल लाल के लिए से अगले पचीस वर्षों के अम्रित काल के लिए पंच प्राण की बात की थी। मेरी माटी मेरा देश अभ्यान में हिस्सा लेकर हम इन पंच प्राणों को पुरा करने की सपत मिलेंगे। आप सभी देश की पवित्र मिट्टी को हाथ में लेकर सपत लेते हुए अपनी सेलफी को you are.gov.in पर जरूर अप्लोड करें। पिछले वर्ष वतंतरता दिवस के अवसर पर हर गर तिरंगा भ्यान के लिए जज़ापुरा देश एक साथ आया था। वैसे ही हमें इस बार भी फिर से हर गर तिरंगा फैराना है और इस परंप्रा को लगातार आगे बढ़ाना है। इन प्रयासों से हमें अपने कर्तवियों का बोध होगा, देश की आजादी के लिए दिये गए असंख्य बलिदानों का बोध होगा, आजादी के मुल्य का एसास होगा। इसलिए हर देश वासी को इन प्रयासों से जुरूर जुड़ना चाहिए। झाल झाल